Bollywood bulletin. मनीष मल्होत्रा की दिवाली पार्टी में कई सितारों ने लूटी महफिल, होने वाली बहू के साथ पहुँची नीता अंबानी। बॉलीवुड के मशहूर फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा ने अपने घर पर दिवाली पार्टी का आयोजन किया। इसमें नीता अंबानी, रेखा, salman खान, गौरी खान, माधुरी दीक्षित, करण जौहर, रवीना टंडन और कई अन्य हस्तियाँ शामिल हुई। वीडियो में मनीष को फोटोग्राफरों का अभिवादन करते हुए और हैप्पी दिवाली विश करते हुए देखा जा सकता है। उन्होंने कहा, दिवाली का सीजन अब शुरू हो रहा है, वह ब्लैक आउटफिट में नजर आए। इस दिवाली पार्टी में नीता अंबानी अपनी होने वाली बहू राधिका मर्चेंट के साथ पहुँची। उन्होंने नेवी ब्लू कलर की साड़ी और मैचिंग डायमंड ज्वेलरी पहनी और अपने बालों का जूड़ा बनाया था। वहीं बहू राधिका क्रीम कलर के हैवी वर्क वाले लहंगे में बेहद खूबसूरत लग रही थी। दोनों ने कैमरे के सामने कई पोज दिए। akshaykumar ने वीर सूर्यवंशी के एक्शन पैक अवतार के साथ की सिंघम अगेन में एंट्री की घोषणा। बॉलीवुड स्टार akshaykumar ने रविवार को रोहित शेट्टी कॉप यूनिवर्स किरदार एटीएस चीफ वीर सूर्यवंशी का लुक शेयर किया। एक तस्वीर के साथ उन्होंने शेट्टी की आने वाली फिल्म सिंघम अगेन में अपने शामिल होने की घोषणा की। नई तस्वीर में उन्हें एक हैवी ड्यूटी एक्शन सीन के बीच में हेलीकॉप्टर से कूदते हुए दिखाया गया है। इस दौरान उनके दोनों हाथों में बंदूक है। तस्वीर को अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए एक्टर ने लिखा, आयला रे आयला, सूर्यवंशी आयला, एटीएस चीफ वीर सूर्यवंशी की एंट्री का समय। क्या आप तैयार हैं? यह तस्वीर akshaykumar की सूर्यवंशी की सेकंड एनिवर्सरी के मौके पर शेयर की गई। सुपरस्टार निर्देशक रोहित शेट्टी ने भी अपने इंस्टाग्राम पर फोटो शेयर की और लिखा, सिंघम अगेन में हम वही कर रहे हैं जो हमारे फैंस चाहते हैं कि हम करें। तो यहाँ है akshaykumar और एक हेलीकॉप्टर। जैसे ही हमने सूर्यवंशी के दो साल पूरे किए, वीर सूर्यवंशी सिंघम के साथ लड़ाई में शामिल हो गए। सौभाग्यवती भव की शूटिंग में बिजी, परिवार संग नहीं मना पाऊँगी दिवाली, अमनदीप सिद्धू। एक्ट्रेस अभिनेत्री अमनदीप सिद्धू, जो वर्तमान में शो सौभाग्यवती भव नियम और शर्तें लागू में नजर आ रही है, ने साझा किया कि शो की शूटिंग में बिजी रहने के चलते वह इस बार अपने परिवार के साथ दिवाली नहीं मना पाएँगी।
इस बारे में बताते हुए अमनदीप ने कहा, हर साल मैं अपने परिवार के साथ दिवाली मनाती हूँ, लेकिन इस बार सौभाग्यवती भव की शूटिंग में बिजी होने के चलते मैं अपने परिवार के साथ सेलिब्रेट नहीं कर पाऊंगी। उन्होंने कहा, इस बार मुझे अपने परिवार, घर का बना खाना और सारी तैयारियों की याद आएगी, क्योंकि मैं हमेशा अपनी माँ के साथ घर को सजाती थी। हालांकि इस बार मैं पहली बार सौभाग्यवती भव परिवार के साथ दिवाली मनाऊंगी। आप सभी को मेरा मैसेज है कि पटाखे न जलाएं, खुशियां बांटें, मजे करें और आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। बिग बॉस सत्रह, salman बोले, ईशा का फॉर्मूला है रिश्ते के बारे में बात करना। बिग बॉस सत्रह फीट के आने वाले एपिसोड में होस्ट salman खान ईशा मालवीय को उस फॉर्मूले के लिए डांटते हुए नजर आएंगे, जिसका इस्तेमाल वह विवादास्पद रियलिटी शो में दिखने के लिए कर रही है। चैनल द्वारा इंस्टाग्राम पर साझा किए गए प्रोमो में salman ईशा से शो में उनकी पूरी जिंदगी को उजागर करने के बारे में बात करते नजर आ रहे हैं। सुपरस्टार ने ईशा के पूर्व प्रेमी अभिषेक कुमार और उनके वर्तमान प्रेमी समर्थ जुरेल का भी सामना किया। प्रोमो में salman ईशा से कहते सुनाई दे रहे हैं, ईशा, ये बहुत छोटी इंडस्ट्री है, इसमें आपको झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं थी। बीएनटी की खास पेशकश।